नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे Dr subramanyam swamy के बारे में। जब से Adv vibhor anand ने ट्वीट किया है तब से लोगों में ये ट्वीट जो था वो काफ़ी वायरल हो गया है और काफ़ी जो है चर्चा का विषय बन गया है। दरअसल जिन्हें नहीं पता है तो उन्हें बता दूं कि Adv vibhor anand ने एक ट्वीट किया था और उसमें जो है उन्होंने Dr swami पर आरोप लगाया था। आरोप ये था कि Dr swami जो है एम्स के डॉक्टर्स की जो टीम है जो सुशांत की visra report की जो है जांच कर रही है, उस जांच को जो है उस रिपोर्ट को जो है सुशांत की मौत को सुसाइड डिक्लेयर करने के लिए दबाव बनाया जा रहा है और जो दबाव बनाया जा रहा है वो स्वामी की तरफ से दबाव बनाया जा रहा है ताकि आदित्य ठाकरे को बचाया जा सके। सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि क्या Dr swami जो है ऐसा प्रेशर एम्स के डॉक्टर पर एम्स के डॉक्टर्स की जो टीम है उस पर डाल सकते हैं, क्योंकि हम सब ने देखा था कि किसी समय पर स्वामी जो है वो खुद सुशांत के केस में कई सारे जो फैक्ट थे उनको रिवील कर रहे थे, कई सारे जो तथ्य थे उनको डिस्क्लोज कर रहे थे और काफ़ी सारी बातें जो है उन्होंने हमें बताई थी कि सुशांत की जो है डेथ हुई है, दिशा की डेथ हुई है और डेथ हुई है मतलब मर्डर हुआ है, कई सारे उन्होंने फैक्ट बताए थे। तो अब अचानक से ऐसा क्या हो गया कि खुद Dr swami जो है इस केस को सुसाइड डिक्लेयर कराना चाहते हैं। तो मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि Dr swami जो है वो अकेले डॉक्टर की टीम पर प्रेशर नहीं डाल सकते हैं, ये एक फैक्ट है। और दूसरी बात ये कि डॉक्टर उनकी बात क्यों मानेंगे, मतलब अब वो अकेले तो कुछ नहीं है ना, या तो वो पूरी पार्टी के साथ में प्रेशर डालें, लेकिन अकेले वो प्रेशर डाल लें तो क्यों डॉक्टर जो है उनकी बात क्यों मानेंगे। अब इस चीज़ के भी जो है दो कारण हो सकते हैं यहाँ पर। एक तो ये कि Dr swami जो है अपनी पार्टी के साथ में नेताओं की नेताओं से जो है जो जैसे बड़े नेता हैं उनसे भी बड़े नेता हैं, जैसे अमित शाह जी हो गए या राजनाथ जी हो गए या फिर खुद जो है हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हो गए, उनसे जो है एम्स के हॉस्पिटल की टीम पर दबाव डलवाएं, और जो ऐसे हालात में मुझे लगता है कि मुमकिन नहीं है, क्योंकि हम सबको पता है कि बीजेपी जो है हर हाल में ये चाहती है इस टाइम पे कि शिवसेना जो है आम जनता की नज़रों में बदनाम हो जाए, आम जनता की नज़रों में जो उसकी इमेज है वो एक तरह से डाउन हो जाए। तो कैसे भी करके जो है सरकार गिर जाएगी और सरकार गिरेगी तो सीधी सी बात है कि उसका फ़ायदा महाराष्ट्र में जो है बीजेपी को होगा। तो बीजेपी इस समय पर रिपोर्ट चेंज करवाने के लिए तो दबाव मुझे लगता है बिल्कुल नहीं बनवाएगी, क्योंकि रिपोर्ट चेंज करवाना उल्टा जो है बीजेपी का नुकसान करेगा ना कि फ़ायदा। दूसरा कारण ये हो सकता है दूसरा कारण हो सकता है पैसा। देखिए हम सबको पता है कि इस केस में जो गुनाहगार है, जो इस तरह से एक इस केस का मास्टरमाइंड है, वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और बहुत ज़्यादा पैसे वाले हैं।
अब शिवसेना के हाथ में इस टाइम पे एक तो पावर है, तो आप ये समझिए कि शिवसेना जो है इस समय जंगली शेर के जैसी है जिसके हाथ में तलवार थमी हुई है। शिवसेना महाराष्ट्र में बिना सत्ता के हमेशा से इतनी ताकतवर ताकतवर थी, तो अब तो वहाँ पर वो एक तरह से राजा है महाराष्ट्र के अंदर, और दौलत तो उनके पास कोई कमी है ही नहीं, ये भी हम सबको पता है। तो काफ़ी हद तक ये संभव है कि जो एम्स के डॉक्टर की जो टीम है उनको वो लोग जो है आसानी से ख़रीद सकते हैं, और ख़रीद सकते हैं पैसे के दम पर क्या नहीं हो सकता, वो ख़रीद सकते हैं आसानी से। और इन सब के बीच में यानी डॉक्टर डॉक्टर की टीम और शिवसेना के बीच में जो मीडिएटर है उस मीडिएटर की भूमिका में Dr swami हो, ये एक पॉसिबिलिटी है। जिस तरह से उन्होंने vibhor anand ने आरोप लगाया है उसके हिसाब से देखा जाए तो एक as a mediator doctor Swami हो सकते हैं इन दोनों के बीच में, शिवसेना और एम्स के बीच में। क्योंकि vibhor anand के अकॉर्डिंग जो है Dr swami ने डॉक्टर्स को जो है पिछले कुछ दिनों में काफ़ी सारी कॉल्स की हैं, तो उन कॉल्स का उन जो कॉल की गई हैं उन कॉल्स का कारण क्या है? तो बिना मतलब तो कोई आदमी किसी को कॉल नहीं करेगा ना, एक कॉल हो सकती है, दो कॉल हो सकती है। चलो मान लिया कि आपकी इस केस में क्यूरियोसिटी है, तो क्यूरियोसिटी के ऊपर आप एक दो कॉल कर सकते हैं, बहुत सारी कॉल का तो कोई मतलब नहीं बनता है ना। इसके अलावा एक बात और, एम्स का जो हॉस्पिटल है वो कोई दूसरी दुनिया का तो है नहीं कि भाई शिवसेना के हाथों जो है वो शिवसेना के हाथों अब उनकी पहुंच ना हो, या शिवसेना वहां तक पहुंच ना पाए, या शिवसेना के नेता वहां तक कांटेक्ट ना कर पाए। तो एम्स जो है वो भी तो अपने ही देश के अंदर है, वहां तक भी तो शिवसेना के नेता जो है इजीली डायरेक्ट भी तो पहुंच सकते हैं, ना कि Dr swami की ही उनको ज़रूरत होगी। और रही बात बिकने की, तो काम और आदमी के हिसाब से देखो बोली लगे ना तो देश का प्रधानमंत्री भी बिक जाता है। ये तो डॉक्टर की एक छोटी सी टीम है, डॉक्टर्स की एक छोटा सा, बहुत छोटा सा संगठन कह सकते हैं, टीम कह सकते हैं, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है बिकना या ना बिकना तो। और इस देश में हमने देखिए सब सुप्रीम कोर्ट जो है उस तक को बिकते हुए देखा है, जो जज हैं उनको बिकते हुए देखा है, जिया खान के केस में सी बी आई को बिकते देखा है। तो पुलिस वाले तो हमारे देश में इतने महान लोग हैं कि वो हर चौराहे पर बीस बीस रुपए में बिक जाते हैं। तो आप खुद सोचिए कि डॉक्टर्स की जो टीम है वो किसी दूसरी दुनिया की प्राणी तो है नहीं कि जो बिक ना पाए या उसको खरीदा ना जा सके। लेकिन यहाँ पर अब जो सारा आ, सारा कुछ डिपेंड करता है वो डिपेंड करता है बी जे पी की सरकार पर और ख़ुद सी बी आई पर। अगर ये दोनों केस में ईमानदार रहे तो नतीजा दो है जो है वो हमारे हक में होगा, वरना आपके और हमारे सिर्फ जो है ना पास में सिर्फ दो ही ऑप्शन होंगे। एक, या तो जिया खान केस की तरह सब कुछ भूल जाएं और अपने अपने काम में लग जाएं, या फिर इस बार आंदोलन सोशल साइट्स पर नहीं बल्कि सड़कों पर करें और तब तक आंदोलन करें जब तक सुशांत सिंह और दिशा के केस में इंसाफ न मिल जाए।